नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। इंडी अलायंस में गेम शुरू हो चुका है। ममता बनर्जी और शरद पवार के जो बयान आए हैं और जिस तरीके से मल्लिकार्जुन खड़गे के आवास पर आयोजित बैठक से शिवसेना गायब दिखाई दी है, इस मायने में कि ना तो उद्धव ठाकरे थे ना संजय राउत दिखाई दिए। जो फोटो जारी किए गए हैं उनमें ये दोनों ही दिखाई नहीं दिए। ममता बनर्जी की तरफ से एक चेहरा दिखाई दे रहा है, डेरेक ओब्रायन, लेकिन ममता बनर्जी का जो बयान आया है उसके बाद से एक कंफ्यूजन की स्थिति पैदा हो गई है। इस चित्र में आपको शरद पवार की बेटी सुप्रिया भी दिखाई दे रही हैं, लेकिन मुंबई में शरद पवार ने जो बयान जारी किया है उसके बाद लगने लगा है कि दाल में कुछ काला है, कुछ गड़बड़ियां हैं, कुछ संवादहीनता की स्थिति है और कुछ ईगो की टकराहट शुरू हो चुकी है। शरद पवार और ममता बनर्जी दोनों बहुत अच्छे तरीके से सियासी जो खेल होते हैं उनको भांपने का मादा रखते हैं और राहुल गांधी, उनकी मम्मी सोनिया गांधी और प्रियंका गांधी वाड्रा रिजल्ट आने के बाद से ही जिस तरह की बॉडी लैंग्वेज इन तीनों की बदली है, जिस तरीके से इनके चेहरों पर चमक लौटी है और जिस तरीके से ये पार्लियामेंट के भीतर भी फ्लोर मैनेजमेंट जिसको कहते हैं और पार्लियामेंट के बाहर भी फैसले ले रहे हैं और इंडी अलायंस के घटक दलों पर वो फैसले एक तरीके से लाद रहे हैं और अपना एजेंडा चलाने की कोशिश कर रहे हैं, उसको लेकर के लगता है कि शरद पवार भी और ममता बनर्जी भी और उद्धव ठाकरे भी सतर्क हो चले हैं। उद्धव ठाकरे तो पिछली जो बैठक बुलाई गई थी उसमें भी नहीं आए थे।
जब एक दिन पहले, रिजल्ट से एक दिन पहले, बल्कि जिस दिन ये रिजल्ट आए संभवतः उसी दिन मल्लिकार्जुन खड़गे के आवास पर एक बैठक बुलाई गई थी जिसमें संजय राउत तो थे, उद्धव ठाकरे नहीं आए थे। और संजय राउत का और बाकी नेताओं के साथ राहुल गांधी का भी एक वीडियो बड़ा वायरल हुआ था जिसमें संजय राउत राहुल गांधी से कुछ बातचीत करने की कोशिश कर रहे थे और राहुल गांधी उनको भाव नहीं दे रहे थे। राहुल गांधी चने के झाड़ पर चढ़े हुए हैं। ममता बनर्जी का बयान भी आपने याद रखा होगा जिसमें वो कह रही थी कि जब रिजल्ट आ गए तो मैंने अखिलेश यादव से भी बात की, उद्धव ठाकरे और शरद पवार से भी बात की और राहुल गांधी को भी एक मैसेज भेजा था, पर राहुल गांधी ने उस टेक्स्ट मैसेज का जवाब देना भी मुनासिब नहीं समझा। गेम क्या है? ये जो राहुल गांधी अपना एजेंडा चला रहे हैं, आज संसद सदस्य के रूप में शपथ ग्रहण करते हुए भी संविधान की वही प्रति अपने हाथ में लेकर के लोगों को दिखा रहे थे, देश को दिखा रहे थे और लोकसभा में उपस्थित सांसदों को भी दिखा रहे थे और ये शो करने की कोशिश कर रहे थे कि देखो मैंने जनसभाओं में, प्रेस कॉन्फ्रेंस में संविधान की प्रति हाथ में लेकर के जो मुहिम शुरू की थी, अब तमाम विपक्षी दलों के नेता भी उसका अनुसरण कर रहे हैं। पहले दिन यानी 24 जून को जब ये सब पार्लियामेंट पहुंचे थे तो बाहर परिसर में राहुल गांधी, सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे के नेतृत्व में कई दूसरे विपक्षी दलों के नेता एक जगह इकट्ठा हुए थे। आपने एक नोट किया होगा, अखिलेश यादव और उनकी पार्टी के चुने हुए दूसरे 36 सांसद कांग्रेस के और इंडी अलायंस के बाकी जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट एक जगह खड़े हुए थे, यही लाल रंग की संविधान की बुक को लेकर के वहां पर वो नहीं थे। वो पार्लियामेंट के प्रवेश द्वार पर अलग खड़े हुए थे और उनके हाथों में ये लाल वाली संविधान की डायरी नहीं थी, उनके हाथ में संविधान की बड़ी पुस्तिका दिखाई दे रही थी। यानी अखिलेश यादव अपने को राहुल गांधी का पिछलगू साबित नहीं करना चाहते, शो नहीं करना चाहते। ये 24 जून को संकेत और संदेश मिल गया है मीडिया के जरिए बाकी लोगों को भी।
राहुल गांधी, उनकी मम्मी और मल्लिकार्जुन खड़गे बाहर वही संविधान की कॉपी लेकर के प्रदर्शन कर रहे थे। पार्लियामेंट में जब ये अंदर गए और शपथ समारोह शुरू हुआ और जब सबसे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सदस्य के तौर पर शपथ ली और शपथ के लिए वो ऊपर डायस पर पहुंचे, तो राहुल गांधी संविधान की प्रति जो है उनको अपना हाथ ऊंचा करके दिखा रहे थे। वो चीजें कांग्रेस पार्टी के ट्विटर हैंडल से प्रकाशित की गई, प्रसारित की गई। उसमें सुप्रिया श्रीनेत से लेकर के तमाम जो आजकल शेखी खोरी चल रही है और जिस तरह की लैंग्वेज का इस्तेमाल किया जा रहा है राहुल गांधी की तरफ से भी और उनके प्रवक्ताओं की तरफ से भी, वो एक अलग ही स्तर का कहना चाहिए कि अमर्यादित आचरण है। आमतौर पर यह होता है कि चलो आपकी कुछ सीटें बढ़ गई हैं तो आप मर्यादित आचरण करें, संतुलित भाव से जो कह रहे हैं उसको कहें, और आपके भीतर की जो पिछले 10 साल से दबी हुई कुंठा है वो किसी भी रूप में बाहर निकलती हुई दिखाई ना दे। एक तरफ तो नरेंद्र मोदी हैं, 2014 में भी भारतीय जनता पार्टी को एब्सोल्यूट मेजोरिटी मिली थी, 2019 में तो उसमें और 21 सीटें जुड़ गई थी, 303 सीटें हो गई थी। उन दोनों बार भी वो हाथ जोड़ करके पूरा झुक करके देश की जनता के प्रति आभार व्यक्त करते हुए कई बार देखे गए, कई स्थानों पर देखे गए। 2024 में उनकी अपनी पार्टी को 272 से कम सीटें मिली हैं, 240 सीटें मिली हैं और एनडीए को दो सौ तिरानवे सीट यानी एब्सोल्यूट मेजोरिटी मिली है। तो भी ना तो वो 2014 और 2019 में इतराए थे और ना ही 2024 में 240 सीटें आने के बाद बोराए हुए दिखाई दिए हैं या हताश और निराशा में डूबे हुए दिखाई दिए हैं। ऐसा कोई किसी भी तरह का, हाँ, फर्स्ट डे जब वो बीजेपी ऑफिस गए थे थोड़े से हताश निराश थे, आंखों में एक सूनापन था, लेकिन जैसे ही सेंट्रल हॉल में पार्लियामेंट में उनको नेता चुना गया भारतीय जनता पार्टी का और एनडीए का, यानी प्रधानमंत्री पद के लिए तीसरी बार चुना गया, तो उनके भीतर वो पुराना ही आत्मविश्वास और दिखाई दिया और उन्होंने उसी के अनुरूप आचरण करते हुए अपना उद्बोधन भी दिया सेंट्रल हॉल में उपस्थित अपने समर्थकों को भी और देश को भी। राहुल गांधी जिस तरीके से प्रधानमंत्री पर अतिशय आक्रामकता दिखा रहे हैं, जिस तरह की इनकी बॉडी लैंग्वेज है, जिस तरीके से ये इंडी अलायंस के घटक दलों के साथ जैसे भेड़ बकरियों के साथ बिहेव होता है कि हम ये फैसला कर रहे हैं, आप इसका समर्थन करो, यानी हमारे पीछे आओ, ये भाव है। ये वहां का चित्र है आज की बैठक का। मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी का मुस्कुराते हुए और कुछ ज्यादा ही अति आत्मविश्वास से भरे हुए। और इनका जो ट्वीट आया है जरा उसको देख लेते हैं क्या लिखा है। इसमें लिखा है, आज कांग्रेस अध्यक्ष श्री खड़गे और श्री राहुल गांधी की मौजूदगी में इंडिया गठबंधन के फ्लोर लीडर्स की बैठक हुई। इस बैठक में इंडिया गठबंधन के वरिष्ठ नेता मौजूद रहे, नई दिल्ली। यानी इस ट्वीट में भी, इस मैसेज में भी, सूचना में भी केवल और केवल मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी का नाम है, किसी और का नाम देना इन्होंने मुनासिब नहीं समझा। चार साढ़े चार लाइन की एक खबर और नीचे वो तमाम चित्र जो इसके साथ अटैच किए गए हैं, बस इतना भर है। अब ये फ्लोर मैनेजमेंट के लिए बैठक क्यों बुलाई गई थी? जिस चीज को लेकर के ममता बनर्जी और शरद पवार के तीखे रिएक्शन आए हैं। ममता बनर्जी ने तो कह दिया है कि ये जो के सुरेश स्पीकर पद के कैंडिडेट बनाए हैं, ये कांग्रेस के कैंडिडेट हैं, यानी इंडी अलायंस के प्रत्याशी नहीं हैं। ममता बनर्जी का कहना यह है कि उनसे कोई बात नहीं की गई, उनसे कोई सलाह नहीं ली गई, परामर्श नहीं किया गया और कांग्रेस ने एक तरफा अपना कैंडिडेट घोषित कर दिया स्पीकर पद के लिए। शरद पवार का एकदम अलग तरह का बयान है। जब मुंबई में पत्रकारों ने उनसे पूछा कि साहब, मोदी सरकार की तरफ से, भारतीय जनता पार्टी एनडीए की तरफ से तो एक बार फिर ओम बिरला को स्पीकर पद का उम्मीदवार बनाया गया है, 2019 से 2024 के बीच में ये थे, तो आप लोगों की तरफ से के सुरेश को कैंडिडेट बनाया गया है, तो शरद पवार ने बड़ा आश्चर्यजनक बयान दिया। उन्होंने कहा कि मुझे इसकी जानकारी नहीं है।
और मैं दिल्ली में जाकर के बात करूंगा। शरद पवार ने एक बात और कही, उन्होंने कहा कि विपक्षी दलों को यानी इंडी अलायंस को स्पीकर पद के लिए अपना कैंडिडेट मैदान में नहीं उतारना चाहिए था। उनका कहना है कि जब से स्वतंत्रता मिली है और जब से नई लोकसभा का चुनाव होता रहा है, तब से सत्तारूढ़ पार्टी का ही स्पीकर होता आया है और उन्हीं का स्पीकर होता है, विपक्ष का स्पीकर नहीं होता है। ये परंपरा चली आ रही है, इस परंपरा को बरकरार रखा जाना चाहिए। और शरद पवार ने ये बड़ी रिमार्के की बात कही है, क्योंकि अलग-अलग राज्यों में आप देखिए, विधानसभाओं में आप देखिए, तो जिस दल की वहां सरकार होती है उसी दल का विधानसभा का स्पीकर होता है। आज दोपहर में मैंने एक प्रोग्राम किया था जिसमें ये बताया था कि यहां तो राहुल गांधी और कांग्रेस के नेता नरेंद्र मोदी से ये बार्गेनिंग कर रहे थे कि हम ओम बिरला के नाम का समर्थन कर देंगे, चुनाव की नौबत नहीं आएगी, पर डिप्टी स्पीकर का पद हमें चाहिए। तो कांग्रेस को डिप्टी स्पीकर का पद क्यों चाहिए? या स्पीकर का, अगर वो डिप्टी स्पीकर का पद इनको नहीं दे रहे हैं तो ये भी एक तरह की थ्रेट है, धमकी है कि हम ओम बिरला को सर्वसम्मति से स्पीकर नहीं होने देंगे। जबकि पिछले सत्तर साल का जो इतिहास है लोकसभा का, वो ये है कि स्पीकर को हमेशा सर्वसम्मति से ही चुना जाता है, चुनाव नहीं होता है, क्योंकि वो सदन का नेता है। लेकिन ये इस बार कुछ ज्यादा ही उत्साह से भरे हुए हैं और इनका जो व्यवहार है वो बहुत अतिरेकपूर्ण हो गया है, इसलिए इन्होंने कैंडिडेट उतार दिया। और कैंडिडेट भी बिना ममता बनर्जी से पूछे, बिना शरद पवार से पूछे और संभवतः बिना उद्धव ठाकरे को बताए हुए तय कर दिया है। अभी जरा ये खबरें आनी शेष हैं कि इनके कौन-कौन से घटक दलों के नेता इस बैठक से गायब थे, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि इंडी अलायंस में जिस तरह की दादागिरी राहुल गांधी चलाना चाहते हैं या कांग्रेस पार्टी चलाना चाहती है, उससे दुखी होकर के कुछ लोग दूरी बनाना शुरू कर चुके हैं। और ये बयान बताते हैं कि शरद पवार भी इसके पक्ष में नहीं थे कि इंडिया अलायंस की तरफ से या विपक्षी दलों की तरफ से ओम बिरला के खिलाफ कैंडिडेट मैदान में उतारा जाए, और ममता बनर्जी भी इसके प्रति अनिच्छुक थी, ये उन्होंने संकेत दे दिए हैं।
राहुल गांधी का गेम क्या है और कांग्रेस पार्टी का गेम क्या है, ये समझना बहुत जरूरी है। 2014 हो या 2019 हो, राहुल गांधी सुपर फ्लॉप साबित हुए थे। 2014 में केवल 44 सीटें कांग्रेस की रह गई थी, यानी इतना बुरा प्रदर्शन तो आजादी के बाद कांग्रेस ने कभी भी नहीं किया था। 2019 में थोड़ी सी सीट बढ़ी तो केवल वो 44 से बावन हुई थी। और इस बार भी अगर इनकी 99 तक पहुंची, दो सीटों से ये जीत करके आए थे इसलिए 98 ही हम गिनेंगे, तो अगर ये 98 99 तक पहुंचे थे तो इसकी वजह ये थी कि चुनाव प्रचार के दौरान संविधान को लेकर के, आरक्षण को लेकर के, प्रॉपर्टी को लेकर के खटाखट वाला जो इनका भाषण हुआ करता था कि आपके अकाउंट में हर महीने साढ़े आठ हजार रुपया आ जाएगा, इन सब को लेकर के इन्होंने एक बड़े वर्ग को भ्रमित कर दिया और भारतीय जनता पार्टी से तोड़ करके अपने खेमे में करने में कामयाब हो गए। यानी जो राम मंदिर के निर्माण और प्राण प्रतिष्ठा से एकजुटता दिखाई दे रही थी मोदी समर्थकों में, उसमें एक तरीके से इन्होंने नींबू निचोड़ दिया और उनको फाड़ दिया, विभाजित कर दिया, इसलिए इनकी सीटें बढ़ी हैं। और दूसरे, ये जो अब की बार 400 पार का नारा था, इसने गलत असर डाला लोगों के दिलो दिमाग पर। इन्होंने ये बात जम करके चलाई कि अगर इनके 400 आ गई तो ये संविधान बदल देंगे, लोगों का आरक्षण छीन लेंगे। और जब तक इसका दुष्प्रभाव हो गया है ये पता लगा, तब तक तो 2-3 चरण का मतदान हो चुका था। तो भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी, अमित शाह वगैरह वो डैमेज कंट्रोल कर नहीं पाए, इसलिए। और चूंकि उत्तर प्रदेश जहां से एक निर्णायक बढ़त मिलती थी भारतीय जनता पार्टी को, 2014 में भी 70 से ज़्यादा सीटें मिली थी, 2019 में भी 64 सीटें इनको और सहयोगी दलों की मिल गई थी, और इसलिए पूर्ण बहुमत मिल गया था दोनों बार। इस बार उत्तर प्रदेश का जो जातीय बंटवारा हुआ और ये जिस तरीके से अखिलेश यादव के साथ मिलकर के चुनाव लड़े और जो पूरा मुस्लिम मतदाता वर्ग है वो इनके पीछे चला गया, पिछड़े थे ही और दलित वगैरह भी चले गए, तो इसलिए उत्तर प्रदेश में इनको 80 में से 43 सीटें मिल गई, 37 समाजवादी पार्टी को और 3 कांग्रेस पार्टी को। राहुल गांधी को लगता है कि उन्होंने बहुत बड़ा मैदान मार लिया है, हकीकत ये नहीं है।
हकीकत कुछ और है। जहां जहां भारतीय जनता पार्टी से कांग्रेस का डायरेक्ट फाइट हुआ है, मुकाबला हुआ है, वहां वहां कांग्रेस पार्टी का भारतीय जनता पार्टी ने एक तरीके से सफाया कर दिया है। कुछ कुछ सीटें तो मिली हैं, कर्नाटक में मिल गई, बाकी राज्यों में अगर देखें तो मध्य प्रदेश में पूरी तरीके से सफाया, उड़ीसा में एक तरीके से त्रिकोणीय मुकाबला हुआ, वहां भारतीय जनता पार्टी ने 21 में से 19 सीटें जीत ली लोकसभा की, और वहां तो राज्य विधानसभा में भी उसने बहुमत हासिल करके अपनी एक नए राज्य में सरकार भी बनाई और नया मुख्यमंत्री अपना बना लिया। लेकिन कांग्रेस ने कौन से राज्य में जीत दर्ज की है? आंध्र प्रदेश का चुनाव हुआ, वहां भी हारी। उड़ीसा का चुनाव हुआ, वहां भी हारी। पूर्वोत्तर में चुनाव हुआ, वहां भी हार गई। तो ये चीजें दर्शाती हैं कि कांग्रेस पार्टी की सीटें भले ही बढ़ी हों, लेकिन दूसरे कारणों से बढ़ी हैं। और 98 99 सीटें जीत करके जिस तरीके से आप कॉलर खड़े करके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपमानित करने वाली भाषा बोल रहे हैं, उन नरेंद्र मोदी को अपमानित करने की कोशिश कर रहे हैं संसद के बाहर भी और संसद के भीतर भी, जिनकी अभी भी 240 सीटें आई हैं इंडिपेंडेंटली भारतीय जनता पार्टी की, और इनकी सारे इंडिया अलायंस के घटक दलों की मिलाकर के 232 सीटें आई हैं, इंक्लूडिंग कांग्रेस। यानी अकेले भारतीय जनता पार्टी आज भी जहां खड़ी है वहां सारा इंडी गठबंधन मिलकर के भी उतना नहीं पहुंच पाया है, 240 से नीचे ही रह गया है। फिर भी इनकी एरोगेंस चरम पर है। और ये जो इंडी अलायंस का फिर से बिना तय हुए ये अगुवा बनने की कोशिश कर रहे हैं राहुल गांधी, और फ्लोर मैनेजमेंट भी खुद से तय कर रहे हैं, स्पीकर का कैंडिडेट कौन होगा ये भी खुद से तय कर दे रहे हैं। इसको लेकर के मुझे लगता है कि शरद पवार हो, ममता बनर्जी हो, उद्धव ठाकरे हो, सब अंदर ही अंदर गहरे नाराज। और ये जो बयान दिए हैं ममता बनर्जी और शरद पवार ने, ये आने वाले तूफान का संकेत है। अभी के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।